बहुत समय पहले की बात है, एक हरा भरा गाँव था जिसका नाम था सुखदपुर। यह गाँव अपनी सुंदरता और शांतिपूर्ण जीवन के लिए दूर दूर तक प्रसिद्ध था। गाँव के लोग बहुत मेहनती और मददगार थे और सभी एक दूसरे का ख्याल रखते थे। सुखदपुर में एक दिन बहुत ही खास था। यह गाँव के वार्षिक मेले का दिन था। मेले की तैयारी पूरे जोरों पर थी। हर कोई मेले के लिए उत्साहित था, खासकर गुड्डू और चिंकी। वे दोनों बहुत खुश थे क्योंकि उन्हें मेले में बहुत सारे खेल खेलने और मिठाई खाने का मौका मिलने वाला था। गाँव के मैदान में मेले की सजावट की जा रही थी। झूले, चरखियाँ और खाने पीने की दुकानें लगाई जा रही थी। माँ लक्ष्मी अपनी चूड़ी और मिठाई की दुकान सजा रही थी। रमेश सरपंच सबकी मदद कर रहे थे और यह सुनिश्चित कर रहे थे कि मेला अच्छे से संपन्न हो। गुड्डू और चिंकी ने सोचा कि वे मेले के शुरू होने से पहले ही कुछ मजेदार करेंगे। उन्होंने बबलू hathi को फूलों से सजाने का प्लान बनाया। दोनों बच्चे बबलू के पास गए और उसे फूलों से सजाने लगे। बबलू को भी यह खेल बहुत मजेदार लगा और वह खुशी खुशी उनके साथ खेलता रहा। जैसे ही मेला शुरू हुआ, पूरा गाँव मैदान में आ गया। झूले झूलते बच्चे, मिठाई खाकर खुश होते लोग और तरह तरह के खेलों में भाग लेते युवा, हर ओर खुशी का माहौल था। गुड्डू और चिंकी ने भी झूला झूला, गोलगप्पे खाए और कठपुतली का नाच देखा। मेले में अचानक एक छोटी सी बच्ची रोने लगी। वह अपनी माँ से बिछड़ गई थी। गुड्डू ने तुरंत चिंकी को बताया और दोनों ने मिलकर बच्ची को ढूँढने की ठानी। वे बच्ची को लेकर सरपंच रमेश के पास गए। रमेश ने अनाउंसमेंट करवाई और थोड़ी ही देर में बच्ची की माँ वहाँ आ गई। माँ बेटी को मिलाकर सबने चैन की सांस ली। मेले का दिन बहुत ही खुशी और आनंद के साथ बीता। सभी ने बहुत मजे किए और रात में जब मेला समाप्त हुआ तो हर किसी के चेहरे पर मुस्कान थी। रमेश सरपंच ने सबका धन्यवाद किया और अगले साल के मेले का वादा किया। गुड्डू और चिंकी अपने घर लौटे तो बहुत थक चुके थे, लेकिन उनके दिल में इस खास दिन की यादें हमेशा के लिए बस गईं।